भाई दूज पर लाडली बहनों के खाते में आएंगे तीन हजार रूपए, सीएम भी कर चुके हैं ऐलान। मध्य प्रदेश की डेढ़ करोड़ लाडली बहनों को भाई दूज पर बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। त्योहार के मौके पर बहनों को स्पेशल गिफ्ट दिया जा सकता है। CM Mohan Yadav पहले ही ऐलान कर चुके हैं कि लाडली बहनों को जल्द ही तीन हजार रूपए दिए जाएंगे। हर महीने मोहन सरकार लाडली बहनों को हर महीने की दस तारीख को किस्त जारी करती है। इस बार ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि भाई दूज पर ladli behna योजना की किस्त पहले ही जारी हो सकती है। हालांकि अभी इसकी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। एमपी के बारह हजार पटवारी होंगे इधर से उधर, सरकार की बड़ी कवायद। जी हां, मध्य प्रदेश के हजारों पटवारी जल्द ही इधर से उधर हो सकते हैं। राज्य सरकार ने इसके लिए कवायद चालू कर दी है। प्रदेश के भू अभिलेख आयुक्त ने सभी कलेक्टरों से पटवारियों की जानकारी मांगी है। भू अभिलेख आयुक्त ने जिलाधीशों को पत्र लिखकर गृह तहसील पद पदस्थ पटवारियों और गृह अनुविभाग में पदस्थ राजस्व निरीक्षकों यानी आरआई की जानकारी भेजी है। पत्र में पटवारी को गृह तहसील में पदस्थ नहीं करने के निर्देश की भी याद दिलाई गई है। राज्य सरकार गृह तहसीलों पटवारियों को हटाने की तैयारी कर रही है, जिससे प्रदेश भर में खलबली मच गई है। इधर पटवारी संघ ने ऐसे किसी निर्देश के जारी होने की बात ही नकार दी है। इलेक्ट्रिक कार, बाइक या मोपेड खरीदने जा रहे हैं तो रुक जाएं, सरकार देने वाली है 25 प्रतिशत तक सब्सिडी। जी हां, अगर आप भी पेट्रोल डीजल के महंगी कीमतों से बचने के लिए हाल ही में इलेक्ट्रिक कार, बाइक या मोपेड खरीदने वाले हैं तो विकल्प आपका अच्छा है, पर फिलहाल के लिए आपको इसे होल्ड कर देना चाहिए, क्योंकि जल्द ही मध्य प्रदेश की मोहन सरकार इलेक्ट्रिक व्हीकल पर नई सब्सिडी व्यवस्था लाने वाली है। विश्वसनीय सूत्रों की माने तो इसका ड्राफ्ट तैयार है। वहीं मुख्यमंत्री मोहन यादव इस संबंध में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से मुलाकात कर चर्चा भी कर चुके हैं। माना जा रहा है कि जल्द ही अब इस ड्राफ्ट को कैबिनेट में पेश कर मंजूर किया जाएगा। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ने तो मंत्रालय के सूत्रों के हवाले से यहां तक दावा किया है कि सरकार इलेक्ट्रिक व्हीकल को प्रदेश में प्रमोट करने के लिए इन पर 25 फीसदी तक सब्सिडी देगी। नवंबर दिसंबर में खूब करें देश भर के तीर्थ दर्शन, सरकार फ्री में कराएगी यात्रा, ऐसे करें आवेदन। बता दें, मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत जिले के वरिष्ठ नागरिकों को 13 नवंबर को रामेश्वर धार्मिक स्थल की यात्रा निर्धारित की गई है। 13 नवंबर को भोपाल से रामेश्वरम के लिए रवाना होने वाली ट्रेन में भोपाल के 300 यात्री, सीहोर से 200 और नर्मदापुरम से दो सौ उनासी तीर्थ यात्री रवाना होंगे। यह ट्रेन 18 नवंबर को वापस लौटेगी। इसके अलावा नवंबर और दिसंबर में एक के बाद एक कई तीर्थ दर्शन ट्रेनें हैं जो अलग अलग जिलों से चलेंगी। इसमें हजारों यात्रियों को फ्री में यात्रा का मौका मिलेगा। मध्य प्रदेश में साढ़े छह लाख मतदाताओं के नाम लिस्ट से हटाए गए। जी हां, मध्य प्रदेश की दो विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की प्रशासनिक तैयारी की जा रही है। प्रदेश के सीहोर जिले की बुधनी और श्योपुर जिले की विजयपुर विधानसभा में उपचुनाव के लिए तेरह नवंबर को मतदान होना है। इसी बीच मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग की ओर से प्रदेश के मतदाताओं के आंकड़ों की अपडेट वोटर लिस्ट जारी कर दी है। जारी आंकड़े के अनुसार एमपी में साढ़े छह लाख मतदाताओं के नाम सूची से हटाए गए और सात लाख सैंतालीस हजार मतदाताओं के नाम जोड़े हैं। मतदाताओं ने नए पते अपडेट करवाए हैं। नए मतदाताओं को जोड़ने और जरूरत के अनुसार नाम हटाए जाने की प्रक्रिया तेज हुई है।
भोपाल इंदौर के 30 इलाकों में आग, मल्टी में खड़ी गाड़ियां खाक, डबरा मंडी में आगजनी। बता दें नर्मदापुरम और रतलाम में भी भारी नुकसान एक तरफ तो वहीं दूसरी तरफ राज्य की राजधानी भोपाल और इंदौर समेत प्रदेश के अधिकतर जिलों भीषण आगजनी की घटनाएं भी सामने आई हैं। मिली जानकारी के अनुसार भोपाल और इंदौर के अलग अलग इलाकों में तीस से ज्यादा स्थानों पर हुई आगजनी की घटना में लाखों का नुकसान हुआ है। वहीं भोपाल की एक मल्टी में खड़ी गाड़ियों में चिंगारी भड़कने के चलते लगी आग ने चार गाड़ियों को अपनी चपेट में ले लिया। जब तक आग पर काबू पाया गया तब तक सभी वाहन जलकर खाक हो चुके थे। बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में दसवें हाथी की भी मौत, एमपी से दिल्ली तक हड़कंप, जांच में जुटी टीमें। बता दें मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में स्थित बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में कोदों की फसल खाने वाले दसवें हाथी ने भी आखिरकार दम तोड़ दिया है। एक एक करके महज तीन दिनों के भीतर ही दस हाथियों की मौत ने मध्य प्रदेश से लेकर दिल्ली तक हड़कंप मचा दिया है। हालांकि अब तक ये स्पष्ट नहीं हो सका है कि आखिर दस हाथियों का हत्यारा कौन है। फिलहाल मामला जाँच में है। एमपी समेत दिल्ली की टीम ने एसआईटी गठित की है। ये समिति पाँच किलोमीटर के दायरे की जांच कर मौत के कारणों पर स्पष्ट रिपोर्ट बनाएगी। एमपी में बनेंगे छह नए जिले, क्या दो महीने में पूरा हो पाएगा परिसीमन? बता दें मध्य प्रदेश के सभी जिलों, तहसीलों और ब्लॉक की सीमाएं तय करने के लिए एक आयोग का गठन सरकार द्वारा किया जा चुका है। पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष के रूप में रिटायर्ड आईएएस मनोज श्रीवास्तव को नियुक्त किया गया है। आयोग को जिम्मेदारी दी गई है कि प्रदेश में संभाग, जिले, तहसील, विकासखंड का नए सिरे से सीमांकन कर रूपरेखा तैयार करें। राज्य सरकार की ओर से लगातार दावा किया जा रहा है कि वह पुनर्गठन का काम दो महीने में पूरा कर लेगी। हालांकि इस कई जानकारों का मानन है कि यह लंबी प्रक्रिया है, इसमें अभी काफी समय लगने की गुंजाइश है। मध्य प्रदेश में कुल 10 संभाग है, जिसमें छप्पन जिले और 430 तहसीलें हैं। इंदौर में बड़ा विवाद, वाहनों में तोड़फोड़, भारी पुलिस बल तैनात। बता दें मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर में दिवाली के दूसरे दिन बड़ी घटना सामने आई है, जहां छत्रीपुरा इलाके में दो पक्षों में हुए पटाखा फोड़ने का विवाद हुआ, जिसके बाद दोनों पक्ष आमने सामने आ गए। विवाद इतना बढ़ गया कि सड़क किनारे खड़ी गाड़ियों में जमकर तोड़फोड़ की गई है। स्थिति को नियंत्रण करने के लिए भारी पुलिस बल को तैनात किया गया है। जानकारी के मुताबिक बच्चों के पटाखे फोड़ने को लेकर विवाद हुआ था, जहाँ गैरेज पर कई लोगों की कहासुनी शुरू हो गई, जिसके बाद भीड़ बढ़ते ही हंगामा शुरू हो गया। मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस पहुंच गई और मौके पर हालात पर काबू पाया। भारी भरकम और लीकेज की झंझट होगी खत्म, अब मिलेंगे फाइबर के कंपोजिट गैस सिलेंडर। बता दें गैस के परंपरागत भारी भरकम स्टील सिलेंडर से अब मुक्ति मिल गई है। एमपी में घरेलू की तरह अब होटल, दुकान, रेस्तरां में भी फाइबर रेनफोर्स्ड कंपोजिट सिलेंडर का उपयोग होगा। ओनियल एजेंसियों ने इसकी शुरुआत कर दी है। इससे सिलेंडर के फटने, लीकेज होने की दिक्कतों से भी निजात मिल जाएगी। गैस उपयोग के दौरान दुर्घटनाओं में कमी आएगी। पारंपरिक स्टील सिलेंडरों की तुलना में फाइबर रेनफोर्स्ड कंपोजिट सिलेंडर हल्के होते हैं और इनमें टूटने फूटने का खतरा कम होता है। ये कंपोजिट सिलेंडर अधिक प्रेशर को झेल सकते हैं और इन्हें ले जाना भी आसान होता है।